नमस्कार। Pakistan के JF 17 Thunder जी हाँ चालीस परसेंट बिना लड़े मैदान से बाहर हो गए हैं। जी हाँ और ये जान के हैरानी होगी कि ये तो चाइनीज़ था ही था, क्योंकि जब Pakistan को नए विमान की ज़रूरत हुई, अब इसलिए इंडिया जैसा इनमी के साथ लड़ेगा तो उनको नया विमान खरीदना होगा और उनको चाहिए नए विमान फ्री में तो अमेरिका ने देना बंद कर दिया वो विमान। There is no free lunches in the life, कोई भी फ्री नहीं देगा। तो इनके पास अब कोई ऑप्शन बचा नहीं है, गए चाइनीज़ के पास, और चाइनीज़ इनको भी फ्री नहीं देते, ऐसा नहीं। चाइनीज़ बोलते हैं अगर हम आपको विमान देंगे तो हम क्या करेंगे, हमको आप ज़मीन दे दीजिए। और जी हाँ, अब तो ऐसी बात आ रही है कि Pakistan का दो टापू भी लेने जा रहे हैं चाइनीज़, खरीदने जा रहे हैं, उनका विरोध हो रहा है Pakistan में। तो ये सब सिचुएशन हो रही है। तो फाइनली चाइनीज़ ने देना मंजूर किया। उसके बाद Pakistan ने क्या किया, ये अपने जनता को भरमाने के लिए बोल दिया कि हम को डेवलपमेंट कर रहे हैं। जी हाँ, को डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो उन्होंने विमान सोचा कि हम खुद बनाएं, और जब उन्होंने विमान बनाना शुरू किया तो बना ही दिया। अब जाके ऐसी खबरें वन फिफ्टी के नंबर पे वो बना रहे हैं, और अब ये खबरें आई है, ऐसी रिपोर्टें आई है कि उनके 40 परसेंट विमान ग्राउंडेड हो गए हैं, ग्राउंड करना पड़ा है पाकिस्तानी airforce को। आखिर ऐसा क्यों करना पड़ा? अब देखिए, फाइटर विमान में सर्विसिबिलिटी बहुत बड़ा फैक्टर होता है, आप सभी जानते हैं, लेकिन फिर उसका सर्विस कर दीजिए, वो चलने लगेगा। लेकिन अभी जो खबरें हैं वो बहुत खतरनाक है पाकिस्तानी airforce के लिए, क्योंकि अभी बोला जा रहा है कि उसका स्ट्रक्चरल खामियां हैं, जी हाँ, वो मैनूवर नहीं कर सकता अच्छे से, और जो उसका विंग है वो खराब है, जो भी है, तो बहुत सारे सेवरल रीजन बोला जा रहा है। और ये स्ट्रक्चरल चेंजेस का मतलब समझ ही सकते हैं कि जो विमान 40 परसेंट हो तो बेकार हो गया। जी हाँ, तो बिना युद्ध के लड़ाई लड़े ये 40 परसेंट विमान आपका खत्म हो गए, तो फिर आपकी airforce किस तरह काम करेगी, और आप इसी पे डिपेंडेंट होने वाले थे फ्यूचर में भी और अभी भी। देखिए अब इससे क्या होगा, जो चाइनीज है, देखिए चाइनीज माल जो भी यूज करेंगे तो चाइनीज माल चाइनीज ही रहते हैं, आप सभी जानते हैं। चाइना वाले तो जैसे बनाते हैं वो कितने दिन चलने वाला है, क्योंकि Pakistan के पास कोई ऑप्शन नहीं था, इनको वो खरीदना पड़ा। अब जो खबरें हैं वो Pakistan के लिए अच्छी नहीं है। जी हाँ, तो अभी तक जो भी आप मेरे वीडियो देख रहे हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।